नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका वीडियो गुरु पे। और आज फिर आपके सामने बात करेंगे फिजिक्स में। बात क्या करेंगे फिजिक्स में, यानी इंस्ट्रूमेंट की। यानी इंस्ट्रूमेंट इन द सेंस जितने भी वैज्ञानिक उपकरण हुए हैं उस वैज्ञानिक उपकरण का यूज हमारे लाइफ में कहां है और वो हमें कैसे मददगार करता है। तो चलिए चलते हैं उस चैप्टर में और देखते हैं कि वैज्ञानिक उपकरण में क्या-क्या रहने वाला है इस लेक्चर में आपके लिए। माइक्रोस्कोप यानी सर छोटी-छोटी वस्तुओं को हम कैसे देखेंगे। माइक्रोस्कोप की बात करें, it is used to obtain a magnified view of small objects. इसका उपयोग छोटी वस्तुओं के आवर्धित दृश्य, समझना आवर्धित यानी हम सर कर दें यहां बड़ा, क्या करें, कुछ साइंटिफिक वर्ड है जिसे हमें ऐड करना पड़ता है। अगर हम सीधा लिख देते इसका उपयोग छोटी वस्तुओं को बड़ा करने में, बड़ा देखने में किया जाता है, यानी इसका उपयोग छोटी वस्तुओं के आवर्धित दृश्य को प्राप्त करने के लिए किया जाता है माइक्रोस्कोप। ठीक है, नेफ्लोमीटर, ये क्या है nephelometer sir? Measuring the scattering of light by particles suspended in a liquid. द्रव में निलंबित कणों के द्वारा, कणों के द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को मापता है। प्रकाश के प्रकीर्णन यानी स्कैटरिंग मतलब क्या हो गया? फैलना, फैल जाना। जो भी प्रिज्म है, प्रिज्म सर एक व्हाइट लाइट गुजारते हैं तो सात अलग-अलग रंगों में फैल जाता है, जिसे हम विबग्योर कहते हैं ना, विबग्योर कहते हैं। कैसे? स्कैटरिंग के जरिए, प्रकाश के प्रकीर्णन के जरिए। अरे बात समझ में, यानी measures the scattering of light by particles suspended in a liquid. द्रव में निलंबित कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन को मापना, ये नेफ्लोमीटर है। ओडोमीटर, अब ओडोमीटर क्या है? An instrument by which the distance covered by vehicles is measured. Sir आप सपोज मान लें मैं दिल्ली में हूं और दिल्ली से चला और दिल्ली से चलते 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 हम, हम मेरठ आ गए। चलिए कहते हैं सर हमने दिल्ली से मेरठ की दूरी सपोज मान लें दो हंड्रेड, टू हंड्रेड किलोमीटर दूरी तय की। कैसे जानते हैं? ओडोमीटर के जरिए। यानी an instrument by which the distance covered by vehicles in measured. एक उपकरण जिसे ओडोमीटर कहते हैं वाहनों में यूज किया जाता है और उसके द्वारा तय की गई दूरी को मापते हैं। इसलिए देखते हैं जब भी हम सफर के लिए निकलते हैं जीरो कर लेते हैं इसको, ताकि पता चले कि हम पेट्रोल अगर हम फिल किए हैं तो भाई हमारा गाड़ी माइलेज कितना दे रहा है। कैसे जानेंगे? डिस्टेंस मेजरमेंट करेंगे ना, तभी तो नहीं पता चलेगा। ठीक है, चलिए आगे। ओहोमीटर, ऐसा लगता है ओहो मीटर, नहीं लग रहा है दर्द हो रहा है, ओहो मीटर, यानी याद करने का सर तरीका है। एक चीज समझिए, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस विद्युत प्रतिरोध को मेजरमेंट करते हैं किसमें? ओम में। विद्युत प्रतिरोध को मेजरमेंट करेंगे ओम में, और उस इक्विपमेंट को, इंस्ट्रूमेंट को क्या कहेंगे? ओहोमीटर। ठीक है। पेरिस्कोप, जहां पेरिस्कोप और फैदोमीटर से हम समुद्र की गहराई मेजरमेंट करते थे, वहीं पेरिस्कोप के जरिए क्या होगा कि हम पनडुब्बी यानी समुद्र के नीचे हमारे पनडुब्बी चलेगी और समुद्र से ऊपर कोई भी ऑब्जेक्ट है नहीं है कैसे पता चलेगा? पेरिस्कोप के जरिए। यानी it is used to view objects above sea level. इसका उपयोग समुद्र तल से ऊपर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। अब क्वेश्चन क्या आएगा, सबमरीन में है, सबमरीन्स में ऊपर देखने के लिए इनमें से हम किसका उपयोग करते हैं? पेरिस्कोप का उपयोग करते हैं। Photometer, it compares the luminous intensity of the source of light. प्रकाश के स्रोत की ज्योति तीव्रता की तुलना करते हैं। ल्यूमिनस इंटेंसिटी का एसआई यूनिट क्या होगा? कैंडेला। क्या होगा? Candela, CD. Luminous intensity, ज्योति तीव्रता का एसआई मात्रक कैंडेला होता है। तो ज्योति तीव्रता की तुलना करेंगे सोर्स ऑफ लाइट से। सूरज का अलग है सर, एक लाइट का अलग होगा। अरे बात समझ में, चांद का तो है ही नहीं क्योंकि वो नॉन ल्यूमिनस बॉडी है। तो फोटोमीटर के जरिए हम ज्योति तीव्रता की तुलना करते हैं सोर्स ऑफ लाइट से जो आता है। ठीक है। फोनोग्राफ, ये पहले चलता था sir, an instrument by for producing sound, ध्वनि उत्पन्न करने का एक उपकरण है जो आजकल चलन में नहीं है। पुराने जमाना का अब समय बदल गया। तो फोनोग्राफ का यूज कहां करते हैं? ध्वनि उत्पन्न करने हेतु। पोटेंशियोमीटर, ये क्या है? It is used for comparing the electromotive force of cells. कोशिका, कोशिका के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। कोशिका का जो इलेक्ट्रोमोटिव बल है, यानी कहें हम कंपेयर करते हैं किससे? पोटेंशियोमीटर से। Pyrometer, it measures very high temperature. कई बार पूछा गया है, ऐसे पूछता पता है, सूरज के टेम्परेचर को हम मेजरमेंट कर रहे हैं किससे? पायरोमीटर से। सूरज के टेम्परेचर की बात करें तो सर ये जो बीच वाला पार्ट है इसमें 20 लाख टेम्परेचर है, 20 लाख डिग्री सेल्सियस।
यानी अब सोचिए इतने उच्च तापमान को मेजरमेंट किया जाता है किससे? पायरोमीटर से। अब आपके सामने ऑप्शन ये है, अत्यंत उच्च तापमान को हम मापेंगे किसके जरिए? पायरोमीटर के जरिए। सूरज के तापमान को मेजरमेंट किया जाएगा किसके जरिए? पायरोमीटर के जरिए। पॉलीग्राफ, जैसा कि सर नाम से ही जाहिर है, झूठ बोलोगे लाई डिटेक्टर के रूप में यूज करते हैं। The instrument that simultaneously records changes in psychological process, यानी हमारे दिल का धड़कन बढ़ेगा, हमारा ब्लड प्रेशर तेज हो जाएगा, हमारा हार्ट बीट में चेंजेज आएगा। कैसे? लाई डिटेक्टर मशीन लगेगी, आप झूठ बोलेंगे, आपका जो फिजिकल रूप से जो हमारा बॉडी है वो अनबैलेंस होगा। तो वह उपकरण जो एक साथ हृदय की धड़कन, रक्तचाप और श्वसन जैसी शारीरिक प्रक्रियाओं में परिवर्तन करता है उसे क्या कहते हैं? कुछ नहीं है, लाई डिटेक्टर पूछेगा ही नहीं। अब समझ लो, क्वेश्चन आ गया कि उनमें से कौन सा उपकरण है जो एक साथ फिजिकल एक्टिविटी में चेंजेस लाता है, हृदय की धड़कन, रक्तचाप या रक्तदाब कहें, ब्लड प्रेशर या श्वसन जैसी शारीरिक प्रक्रियाओं में पॉलीग्राफ, जिसे लाई डिटेक्टर के रूप में यूज करते हैं। लाई यानी झूठ बोलना। ये आपके मशीन है लाई डिटेक्टर, देखिए लगा हुआ है हाथ में। अब इसी से पता चलता है भैया आपकी स्थिति क्या है, ठीक है। देखिए अब क्वार्ट्ज घड़ी, क्वार्ट्ज घड़ी क्या है? क्वेश्चन ऐसे आया है, खगोलीय अवलोकनों यानी एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशंस में कौन से घड़ी का यूज करते हैं? क्वार्ट्ज घड़ी का यूज करते हैं। यानी खगोलीय अवलोकनों तथा अन्य सटीक कार्यों में उपयोग की जाने वाली एक अत्यधिक सटीक घड़ी क्या है? क्वार्ट्ज घड़ी है। रडार, दो क्वेश्चन बनेंगे, एक फुल फॉर्म, तो रडार का फुल फॉर्म क्या होगा? Radio detection and ranging. Radio detection and ranging, इसका काम क्या है? It is used to detect the direction and ranges of an approaching airplane by means of the radio wave. अब देखते हैं पाकिस्तान का एरोप्लेन, फाइटर प्लेन हमारे एरिया में इंटर किया, हमारा रडार डिटेक्ट कर लिया, अच्छा दुश्मन के जहाज आए हैं, हम वार्न करते हैं उसे, भैया बाहर जाओ नहीं तो फिर मार गिराएंगे। यानी इसका उपयोग रेडियो तरंग के माध्यम से एक हवाई जहाज की दिशा और सीमाओं का पता लगाने के लिए किया जाता है। यानी आप हमारे एरिया में आए, इंटर किए हो तो भैया बाहर चले जाइए, आपका डायरेक्शन गलत है। यह है रडार। रडार यानी याद रखिए full form radio detection and ranging.
रेडियोमीटर, ये क्या है? It measures the emission of radiant energy, यह विकिरण ऊर्जा के उत्सर्जन को मेजरमेंट करता है। It measures the emission of radiant energy, क्या करता है ये? जो भी विकिरण निकलेगा उसके उत्सर्जन को मेजरमेंट करेगा, किस गति से ये उत्सर्जित होता है। रेनगेज, रेनगेज क्या है? अब जैसे हम मानते हैं भारत में मासिन राम में जो मेघालय में है सबसे अधिक सेंटीमीटर बारिश दर्ज की गई है। कैसे जानते हैं? रेनगेज के जरिए। तो वैसा उपकरण जिसके जरिए हम ये पता लगाते हैं कि किसी विशेष स्थान पर वर्षा कितने सेंटीमीटर हुई है। आपके लिए एक और मैं छोड़ता हूं कि रेनगेज को एक और नाम से जानते हैं, किस नाम से? ओडोमीटर के नाम से। यानी it is also called odometer. अब आपके एग्जाम में ओडोमीटर आए या रेनगेज आए, या हो सकता है बोथ रहे, both first and second option में रहे, ठीक है। Rectifier, AC to DC, AC current को, अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में चेंज करने का काम कौन करता है? रेक्टिफायर करता है। यानी वैसा उपकरण जो कन्वर्जन है अल्टरनेटिव करंट को डायरेक्ट करंट में कन्वर्ट करने में, उसे हम रेक्टिफायर कहते हैं। रेफ्रैक्टोमीटर, अब रेफ्रैक्टोमीटर यानी इट मेजर्स रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अपवर्तनांक को मेजरमेंट करता है। ये क्या करेगा? अपवर्तन को मापता है, ठीक है। चलिए सैलिनोमीटर, अब ये देखो सैलिनोमीटर क्या था? सैलिन यानी क्या हो गया? खारा। सारे महासागर में से सबसे ज्यादा खारा कौन है? आर्कटिक, ठीक है। तो कहें हम it determines the salinity of the solution, यह विलयन, किसी भी विलयन या घोल की लवणता को निर्धारित करता है कि कितना उसमें लवण है, कितना सैलिन है, कितना खारा है। सेक्सटेंट, अब ये सर सेक्सटेंट क्या है समझते हैं। जितने भी नौसैनिक हैं उसके द्वारा सूर्य या किसी अन्य तारे के क्षितिज के ऊपर की ऊंचाई को मापते हैं और उसके जरिए अक्षांश का पता करते हैं कि मैं किस जगह पे हूं। It is used by navigators to find the latitude of a place by measuring the elevation above the horizon of the sun और अनदर स्टार। यानी इसके उप-, उसका उपयोग नौसैनिक क्या करते हैं, सूर्य का पता लगाते हैं कि मैं कहां हूं और उसी से पता चल जाता है अक्षांश। क्यों? क्योंकि सर इक्वेटर के अगर आसपास होंगे, सूर्य की किरणें खड़ी पड़ेंगी, सबसे ज्यादा गर्म होता है यहां, पता चल जाएगा कि मैं कहां हूं। अगर तेज गर्मी है यानी इक्वेटर के आसपास है, किसके जरिए? सेक्सटेंट के जरिए। <coughs> ये कह सकते हैं। It is also used to measure, इसका उपयोग अत्यंत दूर की वस्तुओं की ऊंचाई को मापने के लिए किया जाता है। देखिए ऐसा भी क्वेश्चन आएगा, सूरज तो दूर है ही भैया, है ना। देखिए आगे, स्पेक्ट्रोस्कोप, ये क्या है सर? एन इंस्ट्रूमेंट, ऐसा उपकरण जो स्पेक्ट्रम विश्लेषण के लिए प्रयुक्त करते हैं। स्पेक्ट्रम विश्लेषण यानी वही कहें हम सर, एक तरह से कहें रेनबो, यानी सात कलर, सात रंग, यही स्पेक्ट्रम कह दें, यानी कहते हैं प्रिज्म से निकला हुआ रंग। तो जो स्पेक्ट्रम विश्लेषण किया जाता है किसके जरिए? स्पेक्ट्रोस्कोप के जरिए। स्पीडोमीटर, ओडोमीटर, स्पीडोमीटर में अंतर क्या है? ओडोमीटर था दूरी को मेजरमेंट करता था, और स्पीडोमीटर स्पीड, इस स्पीड से निकला मीटर, यानी आप बाइक कितने तेज गति से ड्राइव कर रहे हो, समझना, हाथ को देखना हमारी। आ स्पीडोमीटर और a speed meter is a gauge that measures and displays, किसमें डिस्प्लेज करेगा? तो आपके जो बाइक में लगा हुआ होता है जो मीटर, उसमें दोनों होता है, उसमें दूरी भी दिखाता है और गति भी दिखाता है। तो स्पीडोमीटर या स्पीड मीटर एक गेज है जो किसी वाहन की तत्कालिक गति को मापता और प्रदर्शित करता है। तत्काल, अब तो डिजिटल आ गया, अब तो पता चलता है कि कितनी गति है, एक दो तीन पाँच चार पाँच छह जो भी है ना। तो स्पीडोमीटर और ओडोमीटर में अंतर यही है। स्फिग्मोमैनोमीटर ब्लड प्रेशर को मेजरमेंट करता है, रक्तदाब को मेजरमेंट करता है। जैसे समझिएगा, देखिए मैंने तीन वे-, तीन वैल्यू लिखा, ये क्या है सर? देखिए नॉर्मल बीपी, जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर है एक सौ बीस बाय अस्सी, किससे मेजरमेंट करेंगे? इसके जरिए। हाई बीपी, हाइपरटेंशन जिसको बोलते हैं, कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि उच्च रक्तचाप को क्या कहते हैं? हाइपरटेंशन। क्या होगा?
देख रहे हो, जो हाई वाला है 120 वो 150 चला गया, नॉर्मल वाला 180 है वो 100 चला गया। Hyper hypotension, low blood pressure कहेंगे 100 बाय पचास। तो वैल्यू भी आपके सामने है। ये सब मेजरमेंट किया जाता है किसके द्वारा? तो स्फिग्मोमैनोमीटर के द्वारा। स्टेथोस्कोप देखते हैं हम, डॉक्टर साहब बीमार पड़ जाते हैं तो डॉक्टर साहब क्या करते हैं, जिसको हम आला कहते हैं, निकाला स्टेथोस्कोप और हमारे चेस्ट में लगाया ताकि सही गति से धड़क रही है या नहीं है। यानी कहें it is used by doctors, इसका उपयोग डॉक्टर क्या करते हैं, सुनने के लिए और एनालाइज करने के लिए। तो किसकी गति, तो जो हमारा हार्ट है और लंग्स है उसके साउंड को सुनने के लिए यूज किया जाता है। सिस्मोमीटर, ये क्या है sir? A seismometer is an instrument that responds to ground motion such as caused by earthquakes, volcanic eruptions and explosions. Seismometer एक ऐसा उपकरण है जो भूगतियों पर प्रतिक्रिया करता है, जैसे भूकंप हुआ, ज्वालामुखी विस्फोट हुआ और विस्फोट हुआ। कई लोगों को लगे सर सिस्मोग्राफ भी कुछ है, बताऊंगा, परेशान मत होना। तो सिस्मोमीटर के जरिए क्या पता करते हैं? भूकंप, ज्वालामुखी विस्फोट और कोई भी विस्फोट। सिस्मोग्राफ क्या है? ये एक उपकरण है जो भूकंप जैसे बल के विवरणों को मापता और रिकॉर्ड करता है कि कितने रिएक्टर पैमाने पर भूकंप आई है। क्यों? क्योंकि सिस्मोमीटर सिस्मोग्राफ में ही लगा होता है। ठीक है, क्योंकि भूकंप को हम किसे मेजरमेंट करते हैं? रिएक्टर स्केल पे। The word seismograph is often used synonyms, यानी सिनोनिम्स यूज होता है, एक समान लगता है ऐसा, लेकिन एक अंतर है, क्या है कि सिस्मोमीटर सिस्मोग्राफ प्रणाली का भूगति डिटेक्टर का हिस्सा है। अरे बात समझ में? सिस्मोमीटर मेजरमेंट कर लिया, लेकिन सिस्मो जहां भी ग्राफ की बात आई यह समझना कि वो रिकॉर्ड करता जा रहा है कि कितनी गति रिएक्टर से शुरुआत हुआ और कितना मैक्सिमम गया। ठीक है, सोनार, जहां पहले राडार की बात की, अब बात करते हैं सोनार की। सोनार क्या है? सबसे पहले फुल फॉर्म समझिए, sound navigation and ranging. Sound यानी ध्वनि सुनाएगा, नेविगेशन यानी नीचे समुद्र में या है ना, एंड रेंजिंग, रेंज क्या होगा। Sonar is the technology of making use of sound waves to navigate, communicate and detect objects on और under the surface of the water. Sonar जल की सतह पर या उसके नीचे वस्तुओं को नेविगेट करने में, संचार यानी बातचीत में और पता लगाने के लिए ध्वनि तरंगों के उपयोग की तकनीक है।
कैसे काम करेगा? ये टकराएगा और फिर वापस आएगा सोनार के जरिए, ठीक है। टैकोमीटर, सर ओडोमीटर के जरिए हमने पता किया कि जमीन पर जितने भी व्हीकल्स हैं ओडोमीटर के जरिए बता देगा गति क्या है। लेकिन अब हवाई जहाज में गति कैसे पता चलेगा? अल्टीमीटर के जरिए पता चलता है वो हाइट पे है। अल्टीमीटर क्या करता है, कितने हाइट पे उड़ान भर रही है। लेकिन टैकोमीटर के जरिए हम पता करते हैं कि कोई भी हवाई जहाज और मोटर बोट की गति, किस गति से वो उड़ान भर रही है, किस गति से मोटर बोट चल रहा है। टेलीप्रिंटर, टेलीप्रिंटर क्या है? This instrument receives and sends typed message from one place to another place. एक उपकरण एक स्थान से दूसरे स्थान पर टाइप किए गए संदेश को प्राप्त करता है और भेजता है, उसे हम टेलीप्रिंटर कहते हैं। टेलीस्कोप, जिसको हब्बल टेलीस्कोप भी कहते हैं, it is used views distant objects in the space. Space की बात करेंगे, अंतरिक्ष की बात करें, इसका उपयोग अंतरिक्ष में दूर की वस्तुओं को देखने के लिए किया जाता है। थर्मामीटर, हम टेम्परेचर मेजरमेंट करते हैं, 37 डिग्री सेल्सियस हमारा टेम्परेचर मेजरमेंट हो गया। कैसे पता करेंगे? थर्मामीटर के जरिए। This instrument is used for the measurement of temperatures. इस यंत्र का उपयोग तापमान की माप के लिए किया जाता है। क्लियर है यहां तक? अरे बात समझ में? चलिए, thermostat, it regulates the temperature at a particular point. यह एक विशेष बिंदु पर तापमान को नियंत्रित करता है। टेम्परेचर बढ़ गया, एक फिक्स पॉइंट है जहां वो टेम्परेचर को क्या करेगा, कंट्रोल कर लेगा, उसे हम थर्मोस्टेट कहते हैं। Viscometer, it measures the viscosity of liquid. Viscosity यानी सर तर, तरल पदार्थों की चिपचिपाहट। ब्लड का चिपचिपाहट अलग होगा, दूध का चिपचिपाहट अलग होगा, पानी की चिपचिपाहट अलग है। अरे बस समझ में, तो जितने भी पदार्थ हैं, लिक्विड हैं, उसका जो विस्कोसिटी है, चिपचिपाहट है, मेजरमेंट करते हैं हम विस्कोमीटर से। वोल्टमीटर यानी क्या हो गया, it measures the electric potential और voltage difference between two points. Sir समझना, यह दो बिंदुओं के बीच विद्युत क्षमता या वोल्टेज के अंतर को मापता है कि इस बिंदु पर इसकी वोल्टेज क्या थी, इस बिंदु पर इसकी वोल्टेज क्या है। मेजरमेंट किससे करेंगे?
वोल्ट मीटर के जरिए करेंगे। यानी वोल्ट मीटर एक ऐसा इक्विपमेंट है जो दो बिंदुओं के बीच विद्युत क्षमता या वोल्टेज के अंतर को मेजरमेंट किया जाएगा। आ रही बात समझ में? क्लियर है? यानी इस इंपॉर्टेंट साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट के जरिए हमारी लाइफ भी आसान हो गई है और ये जो चैप्टर है वो एंड कर गया है। यानी जितने भी फिजिक्स में इंपॉर्टेंट साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट्स थे, जो आपके आने वाले समय में जितने भी एग्जाम होंगे, चाहे वो रेलवे हो, एसएससी हो, या इवन कहें हम कि कोई भी पेपर हो, क्योंकि सर आने वाले समय में लेखपाल भी सब एग्जाम के लिए बेनिफिट होगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए धन्यवाद।